जय श्री कृष्णा। आइए जानते हैं Mohini ekadashi व्रत पारण कब है, शुभ मुहूर्त, महत्व एवं पारण में क्या करें क्या ना करें। आज Mohini ekadashi व्रत 2022 है। सभी ekadashi व्रतों में Mohini ekadashi को विशेष माना गया है। हिंदू धर्म में Mohini ekadashi से जुड़ी कई कथाएं प्रचलित हैं। इस दिन भगवान विष्णु ने मोहिनी रूप लिया था और इस धरती को असुरों से रक्षा की थी। Mohini ekadashi व्रत भगवान विष्णु को समर्पित है। इस व्रत में नियमों का विशेष महत्व बताया गया है। ekadashi व्रत के पारण के कुछ विशेष नियम बताए गए हैं जिनका पालन करना चाहिए। कल 13 मई को द्वादशी की तिथि में इस व्रत का पारण किया जाएगा। इस दिन इन बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। ekadashi व्रत का नियम दसवीं से द्वादशी तक चलता है। द्वादशी को पारण करते समय चावल जरूर खाना चाहिए। तामसिक चीज़ों का पारण में भूलकर भी प्रयोग न करें। ekadashi का व्रत भगवान विष्णु के निमित्त रखा जाता है। हर मास में ekadashi आती है और मास के अनुसार ekadashi व्रत का महात्म्य भी बढ़ जाता है। ekadashi व्रत करने के लिए दसवीं के दिन से व्रत के नियम लग जाते हैं जो द्वादशी तक चलते हैं। ekadashi पर नियम और संयम के साथ व्रत रखकर भगवान विष्णु की उपासना करने के बाद अगले दिन द्वादशी तिथि पर पारण में खास चीज़ों का ही सेवन करने का विधान है। इस व्रत के पारण में कुछ विशेष चीज़ों का प्रयोग करने से आपको व्रत का संपूर्ण फल प्राप्त होता है और देवतागण भी प्रसन्न होते हैं। भगवान विष्णु को तुलसी बेहद प्रिय है और उनकी पूजा में यदि तुलसी न हो तो वह पूजा या भोग वह ग्रहण नहीं करते। इसलिए भगवान विष्णु के किसी भी व्रत में तुलसी का प्रयोग जरूर करें और ekadashi व्रत के पारण के लिए भी आप तुलसी पत्र को अपने मुख में डालकर पारण कर सकते हैं। आंवले के पेड़ पर भगवान विष्णु का वास होता है, इसलिए आंवले का भी विशेष महत्व होता है। ekadashi व्रत का पारण आंवला खाकर करने से अखंड सौभाग्य, आरोग्य और संतान सुख की प्राप्ति होती है। ekadashi व्रत के पारण पर चावल जरूर खाना चाहिए। ekadashi व्रत के दिन चावल खाना मना होता है, लेकिन द्वादशी के दिन चावल खाना उत्तम माना जाता है। मान्यता है कि इस दिन चावल खाने से प्राणी रेंगने वाले जीव की योनि में जन्म पाता है, लेकिन द्वादशी को चावल खाकर व्रत का पारण करने से इस योनि से मुक्ति भी मिल जाती है। पारण का शुभ मुहूर्त। जिन लोगों को Mohini ekadashi व्रत का पारण 12 मई को करना है, वे लोग अगले दिन 13 मई शुक्रवार को सूर्योदय के बाद पारण कर सकते हैं। इस दिन पारण का समय सुबह पाँच बजकर बत्तीस मिनट से सुबह आठ बजकर चौदह मिनट तक है। 13 मई को द्वादशी तिथि का समापन शाम को पाँच बजकर बयालीस मिनट पर होगा। Mohini ekadashi का व्रत करने से व्यक्ति को पाप और उसके कष्टों से मुक्ति मिलती है। भगवान विष्णु की कृपा से मृत्यु के बाद मोक्ष प्राप्त होता है। Mohini ekadashi व्रत कथा को सुनने मात्र से ही 1000 गायों के दान करने के बराबर पुण्य प्राप्त होता है। ekadashi व्रत का पारण करते समय भूल कर भी ये चीजें नहीं खानी चाहिए। मूली, बैगन, साग, मसूर दाल, लहसुन प्याज आदि का पारण में प्रयोग वर्जित है। बैगन पित्त दोष बढ़ाता है। मसूर की दाल को अशुद्ध माना गया है। मूली की तासीर ठंडी होती है, इसलिए यह व्रत के ठीक बाद सेहत के लिए सही नहीं होती। लहसुन प्याज तामसिक भोजन होता है।